pappu यादव को इंडिया गठबंधन में शामिल ना करना नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के लिए मुसीबत बनते जा रहे हैं। और अब खास करके अगर देखा जाए तो नीतीश कुमार के लिए ही पप्पू यादव मुसीबत बन रहे हैं, क्योंकि नीतीश कुमार के सांसद के क्षेत्र में पप्पू यादव जाते हैं और कहते हैं कि देश का प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री चाहे कोई भी हो, लेकिन कोसी का तो नेता वही होगा जो पूर्णिया के मिट्टी से जन्मा होगा। और उसके बाद पप्पू यादव कहते हैं कि याद करिए, जब कोरोना पूरे देश को डरा रहा था तो पप्पू यादव अकेले खड़े होकर कोरोना को डरा रहा था। और उसके बाद उस समय तो कोई नहीं आया था। पटना जब बाढ़ में डूब गया था तो मुख्यमंत्री अपने घर में सो गए थे और सुशील मोदी अपना घर छोड़कर भाग गया था, तो वहां भी पप्पू यादव खड़ा था। हर जगह जहां परेशानी आई है पप्पू यादव वहीं खड़ा हुआ है। और अब पप्पू यादव आप लोगों के सामने खड़ा है कि पप्पू यादव को अब आप लोगों की आशीर्वाद की जरूरत है। अब हम आपको बताएंगे कि आखिर नीतीश कुमार के सांसद के क्षेत्र में ही जाकर पप्पू यादव क्यों चिल्ला रहे हैं, क्यों कह रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए इस बार पूर्णिया से तो हम किसी को जाने नहीं देंगे। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब आते हैं कि पूर्णिया में लगातार पप्पू यादव कैंप कर कर बैठे हुए हैं और वहां पर रैली कर रहे हैं, वहां की जनता से बातचीत कर रहे हैं। और अगर देखा जाए तो पूर्णिया लोकसभा क्षेत्र से संतोष कुमार कुशवाहा सांसद हैं, जो कि JDU से हैं। संतोष कुमार कुशवाहा इतने बड़े नेता हैं कि जब मोदी लहर 2014 में चला था और नीतीश कुमार अकेले 38 सीटों पर चुनाव लड़े थे, तो एक सीट दो सीटों पर वो चुनाव जीते थे, एक नालंदा और दूसरा पूर्णिया। पूर्णिया में संतोष कुमार कुशवाहा जो है वो जीतते हैं। संतोष कुमार कुशवाहा बड़े नेता हैं और JDU के तो इतने बड़े नेता हैं कि JDU चाहकर भी उनका टिकट नहीं काट सकती है। और अब पप्पू यादव पूर्णिया पहुंच गए हैं। वो कह रहे हैं कि पूर्णिया से हमको आशीर्वाद मिला था, हमको याद है कि आप लोगों ने हमको सदन पहुंचाया था और जब मैं हाफ पैंट पहनकर घूमता था तब पूर्णिया के लोग हमको आशीर्वाद देते थे, अपने घरों में बैठाकर हमको खाना खिलाते थे। और अब फिर वही काम आपको करना पड़ेगा, पप्पू यादव को आशीर्वाद देना पड़ेगा। चाहे देश में किसी का राज हो, बिहार में किसी का राज हो, लेकिन कोसी में राज उसी का रहेगा जो पूर्णिया की मिट्टी से जन्मा होगा। और अब पप्पू यादव एक तरीके से नीतीश कुमार के लिए मुसीबत बन रहे हैं, क्योंकि अगर आप देखें तो वो कह रहे हैं कि हम मधेपुरा से भी चुनाव लड़ेंगे और अगर मधेपुरा में देखा जाए तो JDU का ही सांसद है, पूर्णिया में JDU का ही सांसद है और उसके बाद अब पप्पू यादव लगातार अपनी फील्डिंग मजबूत कर रहे हैं, पूर्णिया में सभा पर सभा कर रहे हैं और पप्पू यादव ये भी इशारा कर रहे हैं कि अगर हमें इंडिया गठबंधन में शामिल ना किया जाए तो कोसी सीमांचल इलाके में हम तो सबको कमजोर कर देंगे और इतना कमजोर करेंगे कि कोई यहां से निकल नहीं पाएगा और कोई अगर नहीं निकलेगा यानी कि इंडिया गठबंधन का प्रत्याशी नहीं निकल पाएगा, क्योंकि पप्पू यादव अगर किसी का वोट काटेंगे तो वो होगा इंडिया गठबंधन का प्रत्याशी और वहां जीत होगा एनडीए गठबंधन के प्रत्याशी का। पप्पू यादव का साफ तौर पर कहना है कि अगर हम जीतेंगे नहीं लेकिन खेल तो जरूर बिगाड़ सकते हैं और अगर इंडिया गठबंधन हमको अपने पाले में कर लेता है तो फिर फिर तो कोई सामने रहने वाला नहीं है। और अब देखने वाली बात यह है कि पूर्णिया, मधेपुरा और कटिहार इन तमाम जगहों से जब पप्पू यादव ताल ठोकेंगे तब क्या होगा, इंडिया गठबंधन का क्या होगा और अंततः क्या पप्पू यादव को इंडिया गठबंधन में शामिल किया जाएगा। और कारण ये भी होगा कि इंडिया गठबंधन में इसलिए भी पप्पू यादव को शामिल नहीं किया जा रहा होगा कि पप्पू यादव जहां-जहां से चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं वहां-वहां से JDU का सांसद है और यही पप्पू यादव के लिए मुसीबत बना है। और अब पप्पू यादव नीतीश कुमार के लिए मुसीबत बनते जा रहे हैं। देखते हैं 2024 में क्या होगा, क्या नीतीश कुमार पप्पू यादव को मनाकर इंडिया गठबंधन में रखेंगे और एक सीट से कहीं से चुनाव लड़ाकर उनको दिल्ली पहुंचाएंगे। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।